बदलते मौसम में काढ़ा बनाने से लेकर खाने का स्वाद बढ़ाने तक भारतीय रसोई में काली मिर्च का इस्तेमाल कई तरह से किया जाता है। सेहत के लिए काली मिर्च के फायदों को देखते हुए ही काली मिर्च को किंग ऑफ स्पाइस के नाम से भी पुकारा जाता है। बात अगर काली मिर्च में मौजूद पोषक तत्वों की करें तो काली मिर्च में एंटी माइक्रोबियल और anti inflammatory, antibacterial, anti flatulence, diuretic तीन डाइजेस्टिव गुण पाए जाते हैं। आइए जानते हैं बदलते मौसम में काली मिर्च का सेवन आपकी सेहत को देता है क्या क्या गजब के फायदे। दोस्तों, हम आपसे हाथ जोड़कर विनती करते हैं, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों से भी चैनल को सब्सक्राइब करवाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर एक, इन्फेक्शन से बचाव। इन्फेक्शन से बचने के लिए आप काली मिर्च का सेवन कर सकते हैं। काली मिर्च बैक्टीरिया से लड़ने में मदद कर सकता है। काली मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। ये गुण लोगों को बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करते हैं। नंबर दो, ये किसी भी तरह के कैंसर से बचाती है। काली मिर्च को हल्दी के साथ मिलाकर खाने से कैंसर से बचाव होता है। हल्दी और काली मिर्च मिलाकर इसे दूध के साथ लिया जा सकता है। यह पेय आमतौर पर तेज जुकाम से पीड़ित व्यक्तियों को दिया जाता है। कहा जाता है कि इसमें एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन ए और कैरोटीनॉइड पाए जाते हैं, जो कैंसर और अन्य घातक बीमारियों के इलाज में मदद करते हैं। इसके अलावा इसे अपने रोज के खाने में शामिल किया जाना चाहिए, क्योंकि यह प्राकृतिक रूप से फिट रहने का सबसे अच्छा तरीका है। नंबर तीन, पाचन बेहतर बनाए। काली मिर्च पाचन संबंधी समस्याओं को ठीक करने में मदद कर सकता है। काली मिर्च में पाइपरिन होता है, जो पाचन क्षमता को बढ़ाने में मदद कर सकता है, साथ ही पाचन प्रक्रिया को भी बेहतर बनाता है। इससे पाचन से जुड़ी समस्याएं जैसे गैस, कब्ज और अपच से छुटकारा मिल सकता है। नंबर चार, यह कब्ज को दूर रखती है। अगर आपको हफ्ते में तीन बार से कम मल होता है तो आप हो सकता है कि आप कब्ज से पीड़ित हों। हालांकि रोजाना अपने खाने में थोड़ी सी काली मिर्च मिलाकर इस समस्या को दूर किया जा सकता है। कभी-कभी जब आप कब्ज से पीड़ित होते हैं तो आप मल त्याग करने के लिए जोर लगाते हैं, या कभी-कभी आपको मल त्यागने के बाद भी पेट खाली महसूस नहीं होता है। नंबर पांच, ये त्वचा से जुड़ी समस्याओं को ठीक करती है। कहा जाता है कि मसालों का राजा काली मिर्च त्वचा की रंजकता, पिगमेंटेशन, विटिलिगो को रोकती है। इस रोग में आपकी त्वचा सफेद दिखाई देने लगती है और इसे सफेद धब्बे भी कहा जाता है। हालांकि आपकी त्वचा के रंग को दोबारा से सही करने के लिए बाजार में कई दवाएं उपलब्ध हैं, लेकिन काली मिर्च आपकी त्वचा को किसी भी प्रकार के त्वचा रंजकता, पिगमेंटेशन से बचाती है और आपकी त्वचा के वास्तविक रंग को बनाए रखने में सहायता करती है। छोटी उम्र से ही काली मिर्च का सेवन करने से झुर्रियां और त्वचा संबंधी समस्याएं दूर हो जाती हैं। यह समय से पहले बूढ़ा होने और काले धब्बों को आने से भी रोकता है। नंबर छह, यह आपके बालों के लिए फायदेमंद होती है। डैंड्रफ का उपचार करने के लिए भी काली मिर्च को अच्छा बताया गया है। आपको बस इतना करना है कि थोड़े से दही के साथ कुछ कुचली हुई काली मिर्च मिलाएं और इसे अपने स्कैल्प पर लगाएं तथा इसे कम से कम 30 मिनट तक सूखने दें। साथ ही सुनिश्चित करें कि आप किसी अन्य तरह से काली मिर्च का उपयोग न करें, क्योंकि इससे आपका सर जल सकता है। सुनिश्चित करें कि आप अपने बालों में काली मिर्च लगाने के बाद अगले 24 घंटों तक शैम्पू का उपयोग न करें, क्योंकि इससे साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। आप पिसी हुई काली मिर्च में नींबू भी मिला सकते हैं और इसे अपने स्कैल्प पर लगाकर 30 मिनट बाद धो सकते हैं। इससे आपके बाल चमकदार और चिकने हो जाएंगे। नंबर सात, वेट लॉस में सहायक। अगर आप वजन घटाना चाहते हैं तो काली मिर्च का सेवन करना शुरू कर सकते हैं। काली मिर्च में पाइपरिन और एंटीओबेसिटी प्रभाव होते हैं जो वेट लॉस करने में मदद कर सकते हैं। आप काली मिर्च को खाने में शामिल कर सकते हैं या फिर इसका काढ़ा बनाकर भी पी सकते हैं। नंबर आठ, ये आपके डिप्रेशन को दूर करती है। कहा जाता है कि डिप्रेशन दुनिया भर में अधिकांश लोगों के सामने आने वाली सबसे आम समस्याओं में से एक है और इससे व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। हालांकि ऐसी दवाएं हैं जो इस मानसिक समस्या को गंभीर डिवास्टेटिंग होने से रोक सकती हैं। नंबर नौ, मांसपेशियों का दर्द में फायदेमंद काली मिर्च में मौजूद पिपेरिन के कारण रक्त संचार बढ़ता है। इससे मांसपेशियों के दर्द से निजात मिलता है। तेल को हल्का गर्म करके उसमें काली मिर्च मिलाएं और पीठ और कंधों की इससे मालिश करें। गठिया रोग में भी काली मिर्च काफी फायदेमंद साबित होती है। नंबर दस, सर्दी जुकाम से राहत दिलाए। काली मिर्च में मौजूद पाइपरिन सर्दी, जुकाम और खांसी की समस्या से भी छुटकारा दिला सकता है। काली मिर्च शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है। जब इम्यूनिटी तेज होती है तो शरीर को बैक्टीरियल और वायरस से लड़ने में मदद मिलती है। अगर आपको खांसी या जुकाम है तो काली मिर्च का सेवन जरूर करें। नंबर ग्यारह, यह जोड़ों के दर्द को कम करती है। बदलते मौसम में अक्सर लोगों को मांसपेशियों और जोड़ों के दर्द की समस्या रहती है। अगर आप भी जोड़ों के दर्द से परेशान रहते हैं तो काली मिर्च को डाइट में शामिल करना शुरू कर दें। इसके नियमित सेवन से जोड़ों के दर्द और सूजन में आराम मिलता है। काली मिर्च में मौजूद एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी अर्थराइटिस गुण दर्द और सूजन को कम करने में असरदार साबित हो सकते हैं। नंबर बारह, आपके शरीर को डिटॉक्स करती है। यह मसाला आपको पसीना और पेशाब निकालने में काफी मदद करता है और इससे आप अपने शरीर से मौजूद सभी विषाक्त पदार्थों को बाहर निकाल सकते हैं। लगातार पसीना आना और पेशाब करना इस बात का अच्छा संकेत है कि आपका शरीर ठीक से काम कर रहा है। आपको यह भी विचार करना चाहिए कि काली मिर्च लेने के बजाय आपको शारीरिक रूप से फैट बर्न की आवश्यकता कैसे है। कुछ लोगों का मानना है कि केवल काली मिर्च का सेवन करने से ही उन्हें वजन कम करने में मदद मिल सकती है। वैसे अगर आप रनिंग और जॉगिंग से जुड़े व्यायामों को करने के बजाय केवल इसे खाने पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो आप गलत हो सकते हैं। हमेशा ध्यान रखें कि यदि आप वजन कम करना चाहते हैं तो ऐसा सिर्फ स्वस्थ आहार और व्यायाम से ही संभव हो सकता है। यदि आप इसका पालन करते हैं तो आप मजाक मजाक में ही परिणाम देखेंगे। नंबर तेरह, इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। कैंसर, हृदय रोग, मधुमेह, अस्थमा और इसी तरह की कई पुरानी या दीर्घकालिक बीमारियों में सूजन एक प्रमुख अंतर्निहित समस्या है। कई अध्ययनों में सुझाव मिलता है कि काली मिर्च में पाया जाने वाला सक्रिय यौगिक पाइपरिन सूजन को कम कर सकता है। नंबर चौदह, आपके मस्तिष्क के लिए अच्छी होती है। पिपेरिन ने मस्तिष्क के स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के मामले में सिद्ध परिणामों का प्रदर्शन किया है, जैसे कि याद करने की क्षमता। शोधकर्ताओं ने पाया कि मसालों के इस राजा में पार्किंसंस या अल्जाइमर जैसी अपक्षयी बीमारियों में सुधार करने की क्षमता है। नंबर पंद्रह, आपके ब्लड शुगर में सुधार करती है। डायबिटिक रोगी काली मिर्च को प्रचुर मात्रा में छिड़क कर अपने भोजन का आनंद ले सकते हैं, क्योंकि काली मिर्च के स्वास्थ्य फायदे व्यक्ति के ब्लड ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म में सुधार करने की क्षमता रखते हैं। नंबर सोलह, स्ट्रांग इम्यूनिटी। इम्यूनिटी को मजबूत बनाने के लिए भी आप काली मिर्च से बने काढ़े का सेवन कर सकते हैं। काली मिर्च में पाए जाने वाले गुण शरीर को संक्रमण से बचाए रखने में मदद कर सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों और परिवारजनों को शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।